हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही यूट्यूब चैनल मिशन बोर्ड दो इक्कीस में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग Class 10th सब्जेक्ट फिजिक्स का आज अंतिम चैप्टर का हम लोग ऑब्जेक्टिव देखने जा रहे हैं, जिस चैप्टर का नाम है ऊर्जा के स्रोत। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं इस चैप्टर से, यानी ऊर्जा के स्रोत से, उसको आज की इस वीडियो में देखने जा रहे हैं। तो फटाफट सभी स्टूडेंट लाइव आ जाइए और जितने भी बच्चे यानी लाइव अभी ज्वाइन कर चुके हैं वह एक बार इस वीडियो को अपने दोस्तों में जल्दी से शेयर कर दीजिए। और उसके बाद आज के Live Test को हम लोग स्टार्ट करेंगे और जितने भी इसमें क्वेश्चन बताएंगे आप लोग को, वह बिहार बोर्ड मैट्रिक एग्ज़ाम दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस के लिए जो है वह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपके एग्ज़ाम में पूछे जाने की बहुत ही संभावना है। चलिए आप लोग जो है फटाफट इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, तब तक हम भी जो है इस वीडियो को हम शेयर कर देते हैं और आप लोग भी फटाफट शेयर कर दीजिए, तब तक शेयर कीजिए। आप लोगों को बता दें कि देखिए लाइव टे-, Live Test का जो टाइम टेबल क्या है, तो मॉर्निंग में नौ बजे है, यानी सुबह में नौ बजे है और इवनिंग में छः बजे है, यानी शाम में छः बजे और सुबह में नौ बजे, ठीक है। चलिए तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज का जो पहला क्वेश्चन आपके मोबाइल स्क्रीन पर दिख रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। यानी फर्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है। आपका ऑप्शन है लकड़ी, गोबर गैस, नाभिकीय ऊर्जा या कोयला। बताना है आपको कि निम्नलिखित में से कौन जो है बायोगैस ईंधन का स्रोत नहीं है, लकड़ी, गोबर गैस, नाभिकीय ऊर्जा या फिर कोयला। तो चलिए जल्दी से बताइए कि फर्स्ट का answer A B C D में से कौन सा ऑप्शन जो है सही है। चलिए दस सेकेंड का आपको हम टाइम देते हैं, तब तक आप आंसर को कमेंट कीजिए। चलिए जितने भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट किए हैं ऑप्शन नंबर सी, वो बिल्कुल ही सही है, यानी नाभिकीय ऊर्जा। जितने भी यानी बच्चे ऑप्शन सी दिए हैं वह बिल्कुल ही करेक्ट हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपके दो पे। दो नंबर क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस है, यानी ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? ओ टू है, एन एच थ्री है, सी ओ टू है या फिर एन टू है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन सा है? ओ टू है, एन एच थ्री है या सी ओ टू है या फिर एन टू है। आपको प्रत्येक क्वेश्चन के लिए मिलेंगे दस सेकेंड और उसमें आपको आंसर कमेंट करके बताना है। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब जल्दी से सभी स्टूडेंट कमेंट करके बताइए, यानी ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी जो गैस होगा वह कौन सा होगा।
चलिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का कमेंट किए हैं ऑप्शन नंबर सी यानी सी ओ टू यानी क्या, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी जो गैस होगा वह कौन सा होगा, तो सी ओ टू होगा यानी कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर आपके तीन पे। तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य तथा अन्य तारों का यानी विशाल स्रोत कौन सा है? आपका ऑप्शन है नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन, दोनों या इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि सूर्य तथा अन्य तारों की विशाल ऊर्जा के स्रोत कौन से हैं, नाभिकीय संलयन, नाभिकीय विखंडन या फिर दोनों या इनमें से कोई नहीं। तीसरा का राइट आंसर क्या हो जाएगा, फटाफट कमेंट करके बताइए लोग। चलिए इस क्वेश्चन का जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर इसका ए दिए हैं वह बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी नाभिकीय संलयन होगा। ऑप्शन जो है ए वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपके चौथे पे, नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है। नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है लोहे का छड़, स्टील का छड़, कैडमियम का छड़, एल्युमिनियम का छड़। यानी नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त क्या होता है? लोहे का छड़ होता है, स्टील का छड़ होता है, कैडमियम का छड़ होता है या एल्युमिनियम का छड़ होता है। चौथा का करेक्ट आंसर फटाफट आप लोग जो है कमेंट करके बताइए। चौथा का सही answer A B C D में से कौन सा ऑप्शन जो है सही है? चलिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का answer option number C comment किए हैं वह बिल्कुल ही सही है, यानी कैडमियम का छड़ नाभिकीय विखंडन को नियंत्रित करने में प्रयुक्त होता है तो क्या होता है, तो कैडमियम का छड़ होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका पाँच है, किसी नाभिकीय विखंडन में मुक्त ऊर्जा होती है। किसी नाभिकीय विखंडन में मुक्त ऊर्जा होता है वन मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट या सॉरी देखिए यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा, वन मेगा वोल्ट या फिर दस इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर 220 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट या फिर 10 केल्विन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या होगा आंसर? किसी नाभिकीय विखंडन में प्रयुक्त यानी जो ऊर्जा होगा वह क्या होगा, यानी मुक्त ऊर्जा कितना होगा? तो देखिए इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 220, ठीक है, 220 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर जो सी है वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः पे, ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है? यानी ऊर्जा का सबसे अधिक यानी एवं प्रत्यक्ष जो स्रोत है यानी विशाल स्रोत कौन सा है? ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत कौन सा है? आपका ऑप्शन है कोयला, बिजली, सूर्य, परमाणु बम। इसमें से छठा का आंसर बताइए जल्दी से, ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऊर्जा का सबसे अधिक प्रत्यक्ष एवं विशाल स्रोत क्या है?
चलिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब यानी ऑप्शन सी दिए वह बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी सूरज हो जाएगा, यानी सन, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर जितने भी बच्चे सी दिए वह बिल्कुल ही करेक्ट हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका सात क्या कह रहा है, बॉक्स नुमा सौर कुकर में तीन से चार घंटे यानी चार घंटे में, देखिए यानी बॉक्स नुमा यानी बॉक्स नुमा सौर कुकर जो होता है उसमें तीन से चार घंटे के अंदर का ताप हो जाता है, यानी तीन से चार घंटे के बाद उसका जो टेम्परेचर होगा यानी तापमान हो जाएगा वह कितना हो जाएगा, कितने डिग्री सेल्सियस से कितने डिग्री सेल्सियस तक हो जाएगा आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके मोबाइल स्क्रीन पर है, आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है इस क्वेश्चन का सही जवाब। सातवां का सही आंसर क्या हो जाएगा? चलिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब ऑप्शन नंबर बी दिए हैं यानी सौ इलेक्ट यानी सौ डिग्री सेल्सियस से लेकर 140 डिग्री सेल्सियस यानी ऑप्शन नंबर बी दिए हैं वह बिल्कुल ही करेक्ट हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, पौनों का देश कहा जाता है। पौनों का देश किसे कहा जाता है आपको बताना है। पौनों का देश किसे कहा जाता है यानी कौन से देश को पौनों का देश कहा जाता है आपको कमेंट करके फटाफट बताना है। चलिए फटाफट कमेंट कीजिए, आपको 10 सेकंड का टाइम मिल रहा है, जल्दी से आपका ए बी सी डी में से जल्दी से चूज कीजिए और कमेंट करके बताइए। चलिए बहुत ही बढ़िया, जितने भी बच्चे ऑप्शन सी कमेंट किए हैं डेनमार्क, वह बिल्कुल ही करेक्ट है। सी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही है। देखिए दोस्तों, अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को जो है पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जितने बच्चे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा। और यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर आपका नौ है, पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम कितनी होनी चाहिए? नौ का करेक्ट आंसर जल्दी से बताइए। पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा या फिर डेढ़ सौ किलोमीटर प्रति घंटा या फिर एक दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा या फिर पंद्रह सौ किलोमीटर प्रति घंटा। आपको नौ का बताना है कि पवन विद्युत जनित्र में पवन की चाल कम से कम यानी न्यूनतम कितना होना चाहिए, पवन विद्युत जनित्र का चाल स्पीड कितना होना चाहिए उसका बताना आपको फटाफट कमेंट कमेंट करके कि ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन जो है सही है। चलिए बहुत बढ़िया, जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर दिए हैं ऑप्शन नंबर ए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, कम से कम होना चाहिए, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है, जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, यानी जीवाश्म ईंधन का जो एग्जाम्पल है इसमें से कौन सा है? कोयला, लकड़ी, गोबर गैस या ये सभी। जीवाश्म ईंधन का उदाहरण कौन सा हो जाएगा? कोयला हो जाएगा, लकड़ी हो जाएगा, गोबर गैस या फिर इनमें से सभी। जीवाश्म ईंधन का एग्जाम्पल आपको बताना है कि यानी जीवाश्म ईंधन का जो है उदाहरण कौन कौन से हो सकते हैं। ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन जो है वो करेक्ट है, जल्दी से बताइए। और देखिए दोस्तों, यह जितने भी क्वेश्चन करा रहे हैं काफ़ी बार आपके एग्जाम में पूछा गया है और आगे भी पूछने जाने की संभावना है 2022 में, ठीक है। तो आप एक भी क्वेश्चन को यानी स्किप मत करें और अच्छे से देखिए और वीडियो में बने रहे शुरू से अंत तक। यह जो क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ही हेल्पफुल साबित होगा, ठीक है। तो देखिए जीवाश्म ईंधन का उदाहरण क्या हो जाएगा? ये सभी, यानी कोयला भी जो है जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है, लकड़ी भी है और गोबर गैस भी, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इस क्वेश्चन का। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका ग्यारह कह रहा है, प्राचीन काल में ऊष्मीय ऊर्जा का सबसे अधिक समान स्रोत था। प्राचीन काल में ऊष्मीय ऊर्जा का सबसे अधिक समान स्रोत कौन था? आपका ऑप्शन है घास, लकड़ी, पवन, बहता जल। यानी प्राचीन काल में ऊष्मीय ऊर्जा का सबसे अधिक समान स्रोत कौन सा था? घास था, लकड़ी था, पवन था या बहता जल था। चलिए इस क्वेश्चन का जवाब फटाफट आप लोग जो है जल्दी से कमेंट करके बताइए कि ग्यारह का राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी लकड़ी हो जाएगा, ठीक है। प्राचीन काल में ऊष्मीय ऊर्जा का सबसे अधिक समान स्रोत कौन सा था? तो लकड़ी था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, कार्य करने की क्षमता को कहते हैं। कार्य करने की क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं? बल कहते हैं, शक्ति कहते हैं, ऊर्जा कहते हैं या फिर ईंधन कहते हैं। कार्य करने की क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं? बल कहते हैं, शक्ति कहते हैं या ऊर्जा कहते हैं या फिर ईंधन कहते हैं। चलिए कार्य करने की क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं? बहुत ही बढ़िया, आप लोग का आंसर आ रहा है यानी option number C, very good, energy हो जाएगा यानी ऊर्जा हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। दोस्तों यह जो है फिजिक्स का लास्ट चैप्टर है, इससे पहले हम लोग फिजिक्स का यानी चार चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं, यानी समझे लोग आप लोग, यानी हम लोग first chapter, second chapter, third chapter, fourth chapter या फिफ्थ चैप्टर है, ठीक है। यानी पांच चैप्टर जो है हम आज कंप्लीट कर लेंगे लोग, यानी फिजिक्स आज कंप्लीट हो जाएगा तो कल से केमिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने यानी जो है first chapter, second chapter, third chapter, fourth chapter का आप जो है यानी ऑब्जेक्टिव नहीं देख पाए हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से आप लोग चेक कर लीजिए, ठीक है। वहाँ पे आपको सभी वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका जो है तेरह क्या कह रहा है? गोबर गैस एक प्रकार की है। तो गोबर गैस एक प्रकार की क्या है? तो प्राकृतिक गैस है, बायोगैस है, लकड़ी है या चूल्हा है। गोबर गैस एक प्रकार का क्या है? प्राकृतिक गैस है, बायो गैस है, लकड़ी है या फिर यहाँ पे चूल्हा है। गोबर गैस एक प्रकार की क्या है? अभी आपको ऊपर बताए थे दोस्तों।
गोबर गैस एक प्रकार के क्या है दोस्तों? तो यहाँ पे हो जाएगा आपका आंसर बी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बायोगैस हो जाएगा, ऑप्शन बी सही है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका चौदह क्या कर रहा है, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत होता है, यानी नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? नाभिकीय ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है या कोयले से प्राप्त ऊर्जा या फिर प्राकृतिक गैस से यानी प्राप्त ऊर्जा। आपको बताना है कि नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा है, नाभिकीय ऊर्जा है, सौर ऊर्जा है, कोयले से प्राप्त ऊर्जा है या प्राकृतिक गैस से प्राप्त ऊर्जा। यानी ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन सही है, आपको जल्दी से कमेंट करके बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही है। चलिए बहुत ही बढ़िया, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सौर ऊर्जा हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। यानी नाभिकीय यानी नवीकरणीय ऊर्जा का जो स्रोत हो जाएगा वह क्या होगा, सौर ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, जैव गैस एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें मीथेन गैस पाई जाती है, यानी कितना प्रतिशत जो है यानी मीथेन गैस पाया जाता है जैव गैस में, ठीक है। देखिए जैव गैस जो है एक उत्तम ईंधन है, ठीक है, जिसमें मीथेन जो है कितना प्रतिशत पाया जाता है, पचास, साठ, सत्तर या पचहत्तर, कितना प्रति यानी प्रतिशत जो है मीथेन गैस पाया जाता है जैव गैस में, वह आपको कमेंट करके बताना है। चलिए पंद्रह का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, यानी पचहत्तर प्रतिशत मीथेन गैस पाया जाता है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह में, नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत है। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन है? जीवाश्मी ईंधन, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा या विद्युत ऊर्जा। नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत कौन सा है? जीवाश्मी ईंधन है, सौर ऊर्जा है, पवन ऊर्जा है या फिर विद्युत ऊर्जा है। तो सोलह का सही answer A B C D में से कौन सा होगा? आप लोग ऐसे सोलह लिख के उसके बाद डॉट लगा के जो भी आंसर होगा ए या बी या सी या डी जो भी आएगा उसको ऐसे कमेंट कीजिए, ठीक है, क्वेश्चन के साथ आंसर। तो देखिए अनवीकरणीय ऊर्जा का जो स्रोत हो जाएगा वह जीवाश्मी ईंधन हो जाएगा, ठीक है, यानी ऑप्शन नंबर जितने भी ए दिए हैं वह बिल्कुल ही करेक्ट हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह पे, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है यानी कौन करती है? चार ऑप्शन आपके मोबाइल स्क्रीन पर है, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कौन करता है। चलिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब कमेंट किए हैं ऑप्शन सी वह बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी सौर सेल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पर, एक उत्तम ईंधन है। एक उत्तम ईंधन कौन सा है? कोयला है, लकड़ी है, पेट्रोलियम है या जैव गैस है? तो ऊपर आपको बताए थे कि जैव गैस एक उत्तम ईंधन है क्योंकि इसमें मीथेन कितना प्रतिशत पाया जाता है, तो पचहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक उत्तम ईंधन कौन हो जाएगा? आपको बताए थे जैव गैस हो जाएगा, ठीक है। और इसमें मीथेन गैस कितना पाया जाता है, तो पचहत्तर प्रतिशत पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपके उन्नीस पे, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, नरवा नरवा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है, यानी कौन से राज्य में है? राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश या फिर गुजरात। चलिए कौन से जो है यह राज्य में स्थित है? तो देखिए जितने बच्चे ऑप्शन इसका कमेंट कर रहे हैं, ऑप्शन नंबर सी यानी यूपी यानी उत्तर प्रदेश, वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका बीस क्या है, जीवाश्मी ईंधन ऊर्जा के हैं, यानी जीवाश्मी ईंधन ऊर्जा के क्या है? नवीकरणीय स्रोत हैं, अनवीकरणीय स्रोत स्रोत हैं या फिर वैकल्पिक स्रोत हैं या इनमें से कोई नहीं। जीवाश्मी ईंधन ऊर्जा के क्या है? तो देखिए जीवाश्मी ईंधन जो है ऊर्जा के क्या है, तो अनवीकरणीय स्रोत है, यानी ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन जो है सही है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना है? सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है? गंगा नदी पे, सतलज नदी पे या फिर नर्मदा नदी पर या फिर तापी नदी पे? आपको बताना है कि सरदार सरोवर बांध किस नदी पर बना हुआ है। तो देखिए जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट किए हैं, ऑप्शन नंबर सी वो बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी नर्मदा नदी, ऑप्शन सी जो है बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका बाईस कह रहा है कि टिहरी बांध किस नदी पर बना है? टिहरी बांध जो है वह कौन से नदी पर बना हुआ है? गंगा नदी, सतलज नदी, यमुना नदी या फिर नर्मदा नदी। टिहरी बांध किस नदी पर बना हुआ है? टिहरी बांध जो है वह कौन से नदी पर बना हुआ है? तो देखिए टिहरी बांध जो है वह कौन से नदी पर बना हुआ है? तो याद रखिएगा गंगा नदी पर बना हुआ है टिहरी बांध। ऑप्शन इसका जो है ए वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस है, देखिए भारत का पवन ऊर्जा द्वारा विद्युत उत्पादन करने वाले देशों में कौन सा स्थान है? यानी भारत जो है उसको पवन ऊर्जा द्वारा विद्युत यानी पवन ऊर्जा के द्वारा विद्युत उत्पादन करने में यानी वर्ल्ड भर में यानी देश भर में कौन सा स्थान है? दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा? कौन सा स्थान है बताइए जल्दी से। चलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तेईस का। जल्दी से बताइए कौन सा स्थान है, या दूसरा होगा या तीसरा या चौथा या पांचवा? जल्दी से फटाफट बताइए। तो पांचवा स्थान है दोस्तों, भारत का पवन ऊर्जा द्वारा विद्युत उत्पन्न यानी करने में देश भर में जो है उसका पांचवा स्थान है, यानी ऑप्शन नंबर जो डी है वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस कह रहा है सौर सेल बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? सौर सेल बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम लोग? लोहा का या चांदी का या तांबा का या सिलिकॉन का? सौर सेल बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? लोहा, चांदी, तांबा या सिलिकॉन?
बहुत ही बढ़िया। सौर सेल बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम लोग? तो सिलिकॉन का उपयोग करते हैं। ऑप्शन जो डी है वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे। बाँध के द्वारा, बाँध के द्वारा स्थापित टरबाइन ज्वारीय ऊर्जा को किसमें रूपांतरित करता है? बाँध के द्वारा स्थापित टरबाइन ज्वारीय ऊर्जा को किस में रूपांतरित करता है, यानी कन्वर्ट यानी चेंज करता है दोस्तों? पवन ऊर्जा में, विद्युत ऊर्जा में, स्थितिज ऊर्जा में या फिर दिष्ट धारा में। तो देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा 25 का ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा दोस्तों, यानी विद्युत ऊर्जा। ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल ही करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 26 कह रहा है। देखिए 26 नंबर क्वेश्चन कह रहा है ओ टी ई सी विद्युत संयंत्र केवल तभी प्रचलित होते हैं जब महासागर के पृष्ठ पर जल का ताप तथा दो किलोमीटर तक की गहराई पर जल के ताप में अंतर हो। यानी कितना डिग्री सेल्सियस का अंतर होना चाहिए? सौ दस डिग्री सेल्सियस, पचास, पंद्रह डिग्री सेल्सियस या फिर बीस डिग्री सेल्सियस या फिर पच्चीस डिग्री सेल्सियस। दस डिग्री होगा, पंद्रह डिग्री होगा, बीस डिग्री होगा या पच्चीस डिग्री होगा, कमेंट करके बताइए। चलिए इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, याद रखिएगा बीस डिग्री सेल्सियस होगा, यानी ऑप्शन नंबर जो है सी ऑप्शन सही है, ठीक है, बीस डिग्री सेल्सियस। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका सत्ताईस है, हाइड्रोजन बम किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? यानी हाइड्रोजन जो बम होता है वह किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय संलयन, दोनों या इनमें से कोई नहीं। हाइड्रोजन बम किस यानी अभिक्रिया पर आधारित होता है? तो दोस्तों याद रखिएगा हाइड्रोजन जो बम होता है वह किस अभिक्रिया पर आधारित होता है? तो नाभिकीय संलयन पर होता है। ऑप्शन नंबर इसका जो बी है वह बिल्कुल ही करेक्ट है, नाभिकीय संलयन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका अठारह कर अट्ठाईस कह रहा है तारापुर नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है? बताना है आपको तारापुर नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में है? महाराष्ट्र, राजस्थान, तमिलनाडु या फिर गुजरात। तारापुर नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? महाराष्ट्र होगा, राजस्थान, तमिलनाडु या फिर गुजरात। जितने भी बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट किए हैं ऑप्शन नंबर ए वह बिल्कुल ही करेक्ट है, यानी महाराष्ट्र हो जाएगा ऑप्शन ए। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस कह रहा है राणा प्रताप सागर नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? राणा प्रताप सागर नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? गुजरात, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या फिर राजस्थान।
चलिए इस क्वेश्चन का जवाब हो जाएगा राजस्थान, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा दोस्तों। राणा प्रताप सागर विद्युत संयंत्र जो है वह राजस्थान जी यानी राजस्थान राज्य में जो है स्थित है, ऑप्शन डी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका तीस का हो रहा है। चलिए हम क्वेश्चन को बस इसको दिखा रहे हैं, आप जो आंसर कमेंट कीजिए कि ए बी सी डी में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तीस का आंसर फटाफट कमेंट कीजिए दोस्तों, ठीक है। अब अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं दोस्तों तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, ठीक है। सभी स्टूडेंट जो है वीडियो को एक बार लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। इस वीडियो पर हम लोग रखे हुए हैं पचास लाइक्स का टारगेट दोस्तों, छोटा सा टारगेट है बस एक मोटिवेशन के लिए। पचास लाइक्स दोस्तों इस वीडियो पे आप लोग जरूर ही कर दीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है, शेयर करके कैसे भी इस वीडियो पे पचास लाइक्स कर दीजिएगा, आप सभी से रिक्वेस्ट है। इतना मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, तो आप लोग जो है वीडियो को लाइक करते रहिए और अपने कैसे भी इस वीडियो पे पचास लाइक्स आप कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा आप, ठीक है, आप लोग हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम तीस का आंसर जानते हैं, अब तीस का सही आंसर हो जाएगा तमिलनाडु हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो बी है वह बिल्कुल ही सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका इकतीस है। काकरापार काकरापार नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है? तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, गुजरात या कर्नाटक। देखिए ये संयंत्र वाला क्वेश्चन है ना, विद्युत संयंत्र वाला, वह एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में पूछता है, इसलिए आप लोग जो है याद रखिएगा ये सभी क्वेश्चन को। तो कौन से राज्य में हो जाएगा? तो याद रखिएगा यह गुजरात में स्थित है दोस्तों, गुजरात में स्थित है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, कैगा नाभिकीय विद्युत संयंत्र किस राज्य में स्थित है दोस्तों? तो यहाँ पे भी जान लीजिए इसका आंसर हो जाएगा कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे क्या था, क्या आएगा, नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो है कहाँ था, तो यहाँ पे कर्नाटक हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। हम बता देते हैं, थोड़ा रिपीट कर देते हैं। और यहाँ वाला का यानी काकरापार नाभिकीय विद्युत संयंत्र जो है कहाँ पे है, तो गुजरात में है, ठीक है, याद रखिएगा। तो thanks for watching this video दोस्तों, इस वीडियो को आपने देखा उसके लिए बहुत ही धन्यवाद। और आप लोगों का, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट भी है तो देखिएगा ज़रूर, हमेशा आपको वीडियो मिलेगा ही। सुबह में आपको ज्वाइन करना है दोस्तों, हम एक बार टाइम लिख देते हैं यहाँ पे, आपको सुबह में आ जाना है नौ बजे, ठीक है, सुबह में आपको आना है नौ बजे और आपको शाम में आना है दोस्तों छः बजे। डेली आपका टेस्ट या इस टाइम होगा, ऑब्जेक्टिव का और सब्जेक्टिव का भी होगा, ठीक है। तो आप लोग बने रहिए। अभी की वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। और दोस्तों एक बात और सुनिए, लाइव चैट में अभी आपको कमेंट नहीं करना है जो हम बताने जा रहे हैं, लाइव चैट में नहीं, ठीक है। अभी अभी इसको लाइव चैट में मत लिखिएगा। देखिए ऐड ए कमेंट नीचे आता है, ठीक है, ऐड ए कमेंट, ऐड ए कमेंट नीचे आता है, नीचे जाकर अभी चेक कीजिए आ रहा होगा, ऐड ए कमेंट आ रहा होगा। नीचे जाके आपको कमेंट करना है आपका नेम, यानी आपका नेम क्या है, यानी अपना नाम लिख दीजिएगा, जो भी आपका नाम है, ए बी सी डी जो भी नाम है उसको यहाँ पे डाल दीजिएगा नेम को, और उसके नीचे लिखिएगा आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ, ठीक है, आपका जो है कितना क्वेश्चन जो है वो सही हुआ, उसको भी आप जो है कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। चलिए अभी की वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।